सबी को जैन दोस्तों आप सबी का हार्दिक सोगत है भारत इस इंडिया पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लिए एक लेटस और एक बहुत ही इंफोर्मेटिव वीडियो ले कराएं जिसमें आप देखेंगे मशूर पत्तरकार सोह चोदरी को जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और इंदोस्तानी शेरनी और हम सबकी चैती दबंग वकील नाजिय लाइखांजी और ये दोनों ना सिरफ बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में बलकी चर्चा करेंगे और बात करेंगे हमारे प्र आप देखें, तो हमारी Sene Dal है, हमारी Nevi Dal है, अब इतनी strong है कि बड़ी सी बड़ी companies भी यहां पर आकर के expense करने को तयार है, यहां पर काम करने को तयार है, और मैंने बार बार इस बात को बड़ी जिम्मदारी से श्वेव कहा है कि हर देश, हर एक देश, हम लोग जान बूच कर यह व्यक्ति प्रै को मतने पार्प नियतेतometers की तरह रिष्ठ रखने उड़ को दिय मेरे लिया थे आफ तुम तुम को रखने को दिय था थे तुम को समझे को दिया था पर फिर अहीं आ गया है, शरीप दोनों भाईकर देंगे बाईकर भाय से नहीं को अटने vibrer अहला कि fenowald को कर दो, उनका सलवार खोल दो, तलवार दिखाओ और मजभ चेंज करवाओ, कि अवेसी का काम है हिजाब पहनाना, अवेसी का काम है निकाह करवाना, जब औरत को पीरियर्ट सो जाए, लड़की को पीरियर्ट सो जाए, उसी वक्यों कि वो बार-बार बोलता है न, age of puberty is age of marriage अवेसी का काम है औरतों को घर में बंद रखना, लेकिन वहीं पर जब आप अवेसी की बेटियों को देखियेगा, तो भाई साहब, कॉंग्रेस का एक फॉर्मूला था, divided and rule, कॉंग्रेस की एक नीती थी, कि मुसल्मानों को ये बताओ, कि हिंदू से तुमको खत्रा है, और हिंदू जो हैं, वो तुम्हारे दुश्मन है, ये कॉंग्रेस हमेशा करता है, हाला के कॉंग्रेस ने अपने उस फॉर्मूला में कभी भी मुसल्मानों का अच्छा नहीं किया, मुसल्मानों को शिक्षा की तरफ कभी राकिब नहीं किया, मुसल्मानों को शिक्षत होने कॉंग्रेस ने की टीम बनाई कौंखन आतंकी है, कौंखन जहादी है, कौंखन रेपिस्ट है, कौंखन गैंस्टर है। और झमाद दारू-लोम ज़ो चला रहा है वो फितर जकात पर और और सरकार को गालियां दे करके सरकार से पैसा ले करके जो दो हजार तेईस में एक बहुत बड़ा मदरसा स्कैम बस्ट हुआ था बहुत बड़ा मदरसा स्कैम बस्ट हुआ था मतलब लाखों लाख ऐसे बच्चों के नाम से सरकार से पैसा लिया जा रहा था जो बच्चे थे ही न नादिया जी आपका बहुत शुक्रिया कि आप टाइम देती हैं और मैं देखने वालों को बताता चलू कि आज नादिया इलाही खान का एक पेपर भी है एक्जाम भी है तो सबसे रिक्वेस्ट है कि इनके लिए आप जोंसा वो बेस्ट वीशिज जरूर रखिएगा कि इनके एक्जाम में बेस्टर दे बेस्टरीन तरीके से ये कामिया भी हासिल करें एलल एम का इनका एक्जाम है तो नादिया जी बेस्ट आफ लाग उसके लिए क्या कहना चाहेंगी इंडिया की डाइवर्स्टी के हवाले से जहां पर आप मतलब मुस्ली वीडियो में हम देखते हैं आप बात करती नजर आती हैं कि हिंदू क्मुनिटी के हवाले से मुस्लिम क्मुनिटी के हवाले से लेकिन जहां पर इंटर्नेशन लेवल पर हम देख मर्यम सद्दीकी के हवाले से क्या कहने चाहेंगी भगवत कीता के हवाले से क्या कहना चाहेंगी और डावर्स्टी के हवाले देखिए मर्यम जिस हिसाब से उन्होंने भगवत गीता में श्रीमंद भगवत गीता हम कहते हैं खाल सिर्फ भगवत गीता नहीं कहते हैं श्रीमंद भगवत गीता में जिस हिसाब से उन्होंने पहला मुकाम हासिल किया और जैसा हमेशा होता आया है कि हमारे भारत के परदान को खोलूंगी तो लोगों को समझ में आएगा कि तब में और अब में इतने चेंजिस क्यूं आए हैं कि कॉंग्रेस का एक फॉर्मूला था डिवाइडन रूल कॉंग्रेस की एक नीती थी कि मुसल्मानों को ये बताओ कि हिंदू से तुमको खत्रा है और हिंदू जो है वो त नहीं दिया और टिम बनाई कौनकौन आतंकी है कौन जमजूंग है कौन कौन जिहादी है कौन कौन रेपरिस्ट है कौन कौन गैंसटर है उसकी एक टीम बनाकरके उसको फलाया खुलाया और उसको रोटी-bोटी दे करके एक पॉकट वोट होसलमानों का अपने पॉकट में रखा हिंदू के साथ क्या किया कॉंग्रेस ने कि उनको उनकी सिविलाइजेशन से दूर कर दिया उनको उनके ग्रोकुल से दूर कर दिया उनको उनकी सभ्यता और संसकार से दूर कर दिया उनको कहीं ना कहीं वेस्टन कल्चर में रागिप करने की कोशिश कर दी कॉंग्रेस और उसके बाद डिवाइडन रूल की पॉलिसी वो खेलते चले गए और इतने साल वो यहाँ पर जम करके भारत को अपने बाप की जागिर समझ करके गार्णी परिवार बैठे रहे लेकिन अब क्या हुआ है मुसल्मान अपनी सप्यता अपने सिविलाइज़शन को मानो हिंद तुम सनातन धर्म यह घमंड करो के तुम सनातनी हो क्रिश्चन तुमको प्राउड होना चाहिए कि तुम क्रिश्चन हो लेकिन सब मिल करके भारत को बहुत अच्छे से उसके सभ्यता को मानना होगा उसके सिविलाइजेशन को मानना होगा और भारत को अपनी माता हर कोई मा तो सबसे ज्यादा बेहतर होगा। उसी के एक जिंदा मिसाल हमने कुछ दिन पहले भी देखा था कि एक कश्मीरी लड़की ने बहुत खुबसूरत भजन गाया था, मैंने आपके साथ ही वो सेशन किया था तब उस वक भी मैं दिली में थी, मैंने कहा था कि कश्मीरी लड़क कि ने बहुत खुबसूरत भजन गाया है, उसके बाद फिर हमने अरब में देखा, आप आप अबुधा भी खुद गये थे, कि वहाँ पर 27 कड़की मंदिर बनी और इतनी खुबसूरत, इतनी खुबसूरत मंदिर बनी है, कि शायद आपकी भी आखे फट गई होगी, उसके है कि आपको 2024 के अंथ तक सुनाई देगा कि एरान में भी एक बहुत बड़ी भव्या मंदिर बन रही है, और बड़ी जिम्मेदारी से में ये बात कह रही हूं आपको, हो सकता है कि आपको सुनाई देगा कि दुबई में एक और बहुत बड़ी भव्या मंदिर के का पराण भगवत गीता के श्लोक और अध्याय पढ़ते वे बैठता है वो जब किसी कैमरा के सामने आता है तो वो चोटा सा चार साल का बच्चा A for Arjun और B for Bhagwat Gita बोलता है मतलब हम लोग A for Apple B for Ball पढ़े उसकी माने उसको A for Apple और B for Bhagwat Gita पढ़ाया है मतलब ऐसे Alphabet को पढ़ाया है अब तुम सोचो कि जब एक चार साल का बच्चा अपने सनातन धर्म के लिए इतना डिवोटी हो सकता है और मुझे प्राउड हो रहा है उस मा पर जिस मा ने उसको ऐसे संसकार दिये हैं और एक मुसल्मान है जो आज भी मदर से के लिए किसी को काट रहा है किसी को मार रहा है आज भी मुसल्मान घर के जो पेरेंट्स हैं उनको ऐसा ही लगता है क वो बिल्कुल खाबिल नहीं है अपने खुद के बच्चों को दीनी तालीम देने के लिए मुसल्मानों को आज भी ऐसा ऐसास होता है कि मेरे बच्चे मदर्सा जाकर के ये पढ़े कि अल्ला एक है पाक और बेयाव है मुसल्मान घर के माबाब जो हो ये सोचते हैं कि प्रोफिट मुखंड सलल्लाई ये सारी चेज़े हमें मदर्से में पढ़ने की जरूरत है क्या क्या हमारे माबाब हमारी दीनी तालीम दिलाने के लिए काफी नहीं है क्या मुझे तो लगता है काफी है अब मैं आपको बताओंगे कि देखिए कितना खुबसूरत है सनातन धर्म कितना खुबसूरत है पटना में छोटे से चगा पर हनुमान मंदिर है जब आपने भगवत गीता की बात छेड़ी है तो थोड़ा सा सुन लेजिए पटना में ए अब आप सोचो कि एक थोटा सा हनुमान मंदिर वो पांच पांच हस्पताल चला रहा है अब आप मुझे बताइए कि भारत का कौन सा मस्जिद पांच स्कूल और पांच हस्पताल चला रहा है चलिए ठीक है आप अपने पाकिस्तान का बताइए कि पाकिस्तान का कौन सा मस् पाँच स्कूल और पाँच हस्पताल चला रहा है। पाँच को वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेर जरू कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शने में लिकर जरू बताएं और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपकी से लेटस्ट इंट्रस्टिंग और इन्फ